इंडिया और बांग्लादेश के बीच में पहला T20 मैच जो खेला जाएगा 6 अक्टूबर को शाम 7 बजे। और ये वाला मैच ना सिंपली आपको पता होगा भारत में ही खेला जाएगा, यानी इंडिया में ही खेला जाएगा, ग्वालियर में। समझ में आ चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में ना इस मैच का ना एकदम लाजवाब प्रिडिक्शन देने वाला हूँ, पूरा डिटेल में बताऊंगा किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है, मेगा जीएल में कौन ऐसा खिलाड़ी है जो ट्रंप खिलाड़ी बनेगा, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है। और इसी वीडियो में मैं आपको एक बेस्ट सबसे लॉजिकल विनिंग टीम बना करके भी दिखाऊंगा, तो टेंशन मत लो, बस वीडियो को पूरा देखना। उससे पहले Telegram चैनल को और WhatsApp चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। समझ में आ चुका है, वहां से सिंपली आपको ज्वाइन कर लेना है। और अगर बाय चांस लिंक से ओपन नहीं होगा ना तो सिंपली आपको कैसे ज्वाइन करना है अभी आपको पता चल जाएगा। ओरिजिनल और ऑफिशियल Telegram चैनल में ज्वाइन होने के लिए आपको सिंपली अपने Telegram में किसी भी फ्रेंड को या किसी भी मेंबर को ये वाला मैसेज आपको सेंड कर देना है। एट द रेट लगा करके जो चैनल का नाम है वही आपको लिखना है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। और मैं आपको बताता हूं आपको करना क्या है। वहां पर एट द रेट लिखना है, उसके बाद चैनल का नाम लिखना है, जैसे कि AKJON, उसी में सटा करके FANTASY। जैसे ही इतना लिख करके सेंड करोगे ना वो मैसेज क्लिकेबल बन जाएगा। और जैसे ही उस पर क्लिक करोगे ना डायरेक्ट हमारा Telegram चैनल ओपन होगा। नीचे में आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, ज्वाइन के बटन पर क्लिक करके आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है। एक बात हमेशा याद रखना, हमारे नाम से कभी भी किसी को भी टीम के लिए पैसा मत देना। समझ में आ चुका है। अब यहां पर देखो ये वाला मैच जहां पर खेला जाएगा ना, अगर उसका पिच रिपोर्ट देखोगे ना तो यहां पर ना रन बनता है, काफी अच्छा खासा आपको रन बनता हुआ दिखेगा। अगर इस मैच में इंडिया पहले बैटिंग किया ना तो सिंपली आपको 200 या 200 प्लस आपको रन बनता हुआ दिखेगा। और अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करेगा तो यही 170, 180, 190 के बीच में आपको स्कोर बनता हुआ दिखेगा। यानी बैटिंग पिच यहां पर है, बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है, लेकिन यहां पर ना फास्टर बॉलर को ना काफी ज्यादा सपोर्ट मिलता है। फास्टर बॉलर को दोनों इनिंग में सपोर्ट मिलता है, लेकिन स्पिनर को ना सबसे ज्यादा सपोर्ट मिलता है सेकंड इनिंग में। सिंपली इस मैच में ना स्पिनर आपके लिए तभी इंपॉर्टेंट होगा जब वो सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगा, यानी उसी टीम का स्पिनर लेना सबसे ज्यादा जो सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगा। क्योंकि यहां पर देखोगे ना तो तीन मैच को मिला करके फर्स्ट इनिंग में टोटल 18 विकेट गिरा है, जिसमें से 13 विकेट फास्टर को और मात्र 5 विकेट स्पिनर को। वहीं पर तीन मैच को मिला करके सेकंड इनिंग में 25 विकेट गिरा है, जिसमें से 15 विकेट फास्टर और 10 विकेट स्पिनर। तो आप आइडिया लगा सकते हो। अब यहां पर सिंपली सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में। अगर आप विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में देखोगे ना तो सबसे पहले आपको संजू सैमसन दिखेगा, लिटन दास दिखेगा, जितेश शर्मा और जैकर अली दिखेगा। लेकिन खेलने का चांस किसका है? सिंपली इंडिया की तरफ से आपको संजू सैमसन खेलता हुआ दिखेगा और बांग्लादेश की तरफ से आपको लिटन दास खेलता हुआ दिखेगा। यानी विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में यही दो खिलाड़ी आपको खेलता हुआ दिखेगा। अब यहां पर देखो लेना कब किसको है। सबसे पहले देखोगे संजू सैमसन।
यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो सिंपली संजू सैमसन इस मैच में ना आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा अभिषेक शर्मा के साथ में, क्योंकि और कोई एक्स्ट्रा ओपनिंग बैट्समैन नहीं है, आपको पता होगा। तो हाईली चांस है आपको संजू सैमसन आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा, तो डेफिनेटली आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। अब यहाँ पर देखोगे तो नीचे में आपको दिखेगा लिटन दास, रिसेंट फॉर्म उतना सही नहीं है और इसके साथ एक ही प्रॉब्लम है, अगर एक मैच में चालीस पचास रन का पारी खेलेगा ना तो उसके बाद चार से पांच मैच में बंदा फ्लॉप रहेगा। और इंडिया के सामने आठ मैच में एक सौ सत्तर रन इक्कीस का एवरेज है और T20 मैच में उतना मैं भरोसा नहीं करता हूं लिटन दास पर। अगर ओडीआई मैच होता या टेस्ट मैच होता तो मैं शायद इस पर फोकस करता, लेकिन अगर आपका मन है लेने का तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि मेगा जीएल के टीम में लेकर के चलना। समझ में आ चुका है, यानी कि संजू सैमसन आपके लिए एक मस्ट पिक बनेगा विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में। अगर आपको थोड़ा सा रिस्क लेना है तो लिटन दास को भी आप डेफिनेटली अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। नीचे में आपको दिखेगा जितेश शर्मा खेलने का चांस नहीं रहेगा। उसके बाद नीचे में आपको दिखेगा जैकर अली, इसका भी खेलने का चांस काफी कम है। समझ में आ चुका है। अब यहां पर सिंपली बात करते हैं बैटिंग वाले सेक्शन में। बैटिंग वाले सेक्शन में सबसे पहले आपको दिखेगा स्काई, सूर्य कुमार यादव इंडियन टीम का कप्तान दिखेगा, नंबर तीन पर बैटिंग करेगा। रिसेंट फॉर्म काफी सही दिखेगा और पता होगा T20 का नंबर वन बैट्समैन है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। समझ में आ चुका है, इसको लेकर के चलना अपने टीम में। अब बात रहा कैप्टन और वाइस कैप्टन का, तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है नहीं बनाना है, अगर बनाना है तो किस कंडीशन में बनाना है ताकि आपको सही परफॉर्म करके दे। नीचे में सिंपली आपको दिखेगा रिंकू सिंह, आसानी से देख सकते हो। अगर इस मैच में ये खेलेगा ना, अब देखो रिंकू सिंह और शिवम दुबे दोनों में से कोई एक आपको खेलता हुआ दिखेगा और जो भी खेलेगा ना वो सिंपली नंबर छह पर बैटिंग करेगा। तो अगर रिंकू सिंह को लेना है ना तो अगर इंडिया पहले बैटिंग किया उस कंडीशन में लेना और मेगा जीएल में ट्राई करना, क्योंकि T20 मैच है और इसका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा आपको नीचे दिखेगा, नंबर छह पर बैटिंग करेगा तो उस कंडीशन में इसका बैटिंग आएगा नहीं आएगा गारंटी नहीं है। तो मैं आपको सजेशन दूंगा स्मॉल लीग में इसको लेकर के मत चलना, जिसको रिस्क लेना है मेगा जीएल का टीम बनाना है तो आप इंडिया का जो टॉप ऑर्डर है ना उनमें से किसी बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करके रिंकू सिंह को ले सकते हो मेगा जीएल की टीम में। समझ में आ चुका है। लेकिन मैं इसको स्मॉल लीग से अभी यहां पर दूर करूंगा, इसको मैं स्मॉल लीग में नहीं लेकर के चलूंगा। और इंडिया पहले बैटिंग किया तभी लेना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा। नीचे में आपको दिखेगा अभिषेक शर्मा ओपनिंग करेगा संजू सैमसन के साथ में और काफी सही परफॉर्म किया था, आपको पता होगा जिम्बाब्वे के सामने शतक भी बनाया था T20 सीरीज में। और यहां पर ना इसके साथ एक और प्लस पॉइंट है कि ये बॉलिंग से भी आपको बैकअप देगा, बॉलिंग भी करेगा, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात रहा इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है नहीं बनाना है वो मैं आप, आपको आगे बता दूंगा। नीचे में आपको दिखेगा नजमुल हुसैन सेंटो, आसानी से देख सकते हो, ये शायद कप्तानी करेगा बांग्लादेश की तरफ से। इसको लेना है नहीं लेना है अभी देखो इसका फॉर्म देखना। सबसे पहले इंडिया के सामने दो मैच खेला है, इकसठ रन बनाया है, साढ़े तीस का एवरेज है, जो काफी सही आपको दिखेगा। अगर इसका रिसेंट फॉर्म देखोगे ना तो सिंपली पांच रन है, उसके बाद चालीस रन, इकतालीस रन, चार रन, एक रन, चौदह रन। अब यहां पर देखो इसको लेना है नहीं लेना है अभी मैं आपको क्लियर बताऊंगा, टेंशन मत लो। लेकिन सबसे पहले नीचे बात करते हैं, शिवम दुबे दिखेगा तो मैंने आपको बता दिया है, या तो शिवम दुबे खेलेगा या तो रिंकू सिंह खेलेगा, जो भी खेलेगा इंडिया पहले बैटिंग किया तो लेकर के चलना मेगा जीएल के टीम में। समझ में आ चुका है। नीचे में आपको दिखेगा तौहीद हृदय दिखेगा। अब यहां पर देखो अगर आपको लेना है बांग्लादेश की तरफ से कोई एक बैट्समैन ना तो सिंपली तौहीद हृदय को ले लो या फिर नजमुल हुसैन सेंटो को ले लो, यानी दोनों में से किसी एक को अपने टीम में लेकर के चलना अगर आपको बांग्लादेश की तरफ से कोई एक क्वालिटी वाला बैट्समैन चाहिए तो। ठीक है, मैं किसको लेकर के चलूंगा अभी मैं आपको बता दूंगा, टेंशन मत लो। नीचे में आपको दिखेगा यहां पर तंजीद हसन आपको दिखेगा, इसका चांस थोड़ा सा कम लग रहा है खेलने का, लेकिन अगर खेलता है ना तो एक मेगा जीएल का बेहतरीन ऑप्शन बनेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इसका खेलने का चांस बनेगा। मैं सिंपली इस पर फोकस नहीं कर रहा हूं। वैसे भी इंडिया के सामने एक मैच खेला है, उनतीस रन का पारी खेला है, रिसेंट में उतना कोई खास परफॉर्म नहीं किया है, जीरो उनतीस जीरो जीरो पैंतीस, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। नीचे में आपको दिखेगा एम परवेज, इसका भी चांस काफी कम है, ये तो खेलेगा ही नहीं मुझे शायद लग रहा है। ठीक है, तो इसको आप सिंपली इग्नोर करके चलना। तो बैटिंग वाला सेक्शन आपका क्लियर हो चुका है कब किसको लेना है। उसके बाद आपको दिखेगा ऑलराउंडर वाला सेक्शन। सबसे पहले आपको दिखेगा हार्दिक पांड्या, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, नंबर पांच पर बैटिंग करेगा। बांग्लादेश के सामने चार मैच में एक सौ एक रन है, पच्चीस का एवरेज है, प्लस में चार मैच में सात विकेट निकाल चुका है, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। बात रहा कैप्टन और वाइस कैप्टन किस कंडीशन में बनाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, टेंशन मत लो। नीचे में आपको दिखेगा मेहदी हसन मिराज, इसका सिलेक्शन देखोगे ना तो चौरासी परसेंट है, लेकिन इसका रिकॉर्ड देखोगे इंडिया के सामने ना तो तीन मैच में मात्र उनतीस रन है, नौ का एवरेज है और जीरो विकेट है, यानी तीन मैच में जीरो विकेट, एक भी विकेट नहीं निकाला है इंडिया के सामने। लेकिन फिर भी इसका सिलेक्शन अगर देखोगे ना तो चौरासी परसेंट दिखेगा। तो यहां पर ना आप मौका का फायदा उठा सकते हो, इसको सिंपली अपने टीम से ड्रॉप कर सकते हो। अगर किसी बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करना है तो आप यहां पर मेहदी हसन मिराज को ड्रॉप कर सकते हो अपने टीम में, और इसके जगह पर ना सिंपली यहां से आप रिसाद हुसैन को ले सकते हो, जो काफी अच्छा खासा यहां पर परफॉर्म करके देगा इस मैच में। इंडिया के सामने एक मैच में चौबीस रन बनाया है, प्लस में दो विकेट भी निकाला है, और इसका रिसेंट फॉर्म काफी सही है, तीन विकेट दो विकेट दो विकेट, यानी पिछले तीन मैच में ना सिंपली सात विकेट निकाल चुका है, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। इसके जगह पर ना सिंपली आप मेहदी हसन मिराज के जगह पर रिसाद हुसैन को ट्राई कर सकते हो, जो आपके लिए एक बेटर ऑप्शन बनेगा इस मैच में। नीचे में आपको दिखेगा महमूदुल्लाह, इसका रिसेंट फॉर्म देखोगे ना तो छह रन है, तेरह रन है, दो रन है, तेरह रन है, पच्चीस रन है, उतना कोई खास नहीं है T20 में। और इंडिया के सामने दस मैच में एक सौ संतावन रन है, पंद्रह का एवरेज है और तीन विकेट है, मात्र पंद्रह का एवरेज दस मैच में और मात्र तीन विकेट दस मैच में। तो मैं सिंपली इसको ड्रॉप करके चलूंगा फिलहाल के लिए, उतना कोई खास यहां पर परफॉर्मेंस किया नहीं है और वैसे भी रिसेंट फॉर्म उतना सही नहीं है और बॉलिंग भी नहीं करेगा, तो मैं इसको ड्रॉप करके चलूंगा अपने टीम से। नीचे में आपको दिखेगा रियान पराग, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, नंबर चार पर बैटिंग करेगा, प्लस में बॉलिंग करेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट तभी बनेगा जब इंडिया पहले बैटिंग करेगा और सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगा, क्योंकि मैंने आपको बता दिया था कि स्पिनर को यहां पर ना सेकंड इनिंग में काफी ज्यादा सपोर्ट मिलता है और रियान पराग आपको पता होगा स्पिनर बॉलर है, तो अगर बॉलिंग करेगा तो सेकंड बॉलिंग में इसको ट्राई करना, मींस अगर इंडिया पहले बैटिंग किया तो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा। नीचे में आपको दिखेगा वाशिंगटन सुंदर, इसका सिलेक्शन देखोगे ना तो मात्र सत्रह परसेंट है। इसका कारण क्या है कि इसका बैटिंग ऑर्डर आपको काफी नीचे दिखेगा, नंबर सात पर बैटिंग करेगा, तो बैटिंग से उतना भरोसा करना मत, बैटिंग आएगा ही नहीं, लेकिन बॉलिंग आपको यहां पर तीन से चार ओवर करता हुआ दिखेगा, समझ में आ चुका है। तो इसको भी आप सेकंड बॉलिंग में ही ट्राई करना और खास करके मेगा जीएल के टीम में ट्राई करना, समझ में आ चुका है।
अगर आपको स्मॉल लीग का टीम बनाना है तो मैं सिंपली बोलूंगा वॉशिंगटन सुंदर को आप सिंपली ड्रॉप करके चलना अपने टीम से, क्योंकि आपके लिए थोड़ा सा ना रिस्की रहेगा, क्योंकि इसका बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे दिखेगा। अगर आपको लेना है तो आप डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हो किसी बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करके। समझ में आ चुका है। नीचे दिखेगा आपको नीतीश रेड्डी, खेलने का चांस काफी कम है, ये नहीं खेलेगा इस मैच में। अगर आप बॉलिंग वाले सेक्शन में देखोगे ना तो सबसे पहले आपको दिखेगा अर्शदीप सिंह, और इसका वर्ल्ड कप का परफॉर्मेंस आपको पता ही होगा। दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, चार विकेट, हर एक मैच में विकेट निकाल रहा है। और सिंपली बांग्लादेश के सामने तीन मैच में पांच विकेट है, तो ये दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट है, चाहे पहले बॉलिंग करे सेकंड में बॉलिंग करे, इसको लेकर के चलना। नीचे में आपको दिखेगा Mustafizur Rahman, left arm faster medium bowler है, आपको पता होगा, और इंडिया के सामने राइटी बैट्समैन है, तो वहां पर आपके लिए एक बेटर ऑप्शन बनेगा। लेकिन यहां पर प्रॉब्लम क्या है कि इंडिया के सामने दस ही मैच खेला है और उनमें से मात्र चार विकेट निकाला है। दस मैच में मात्र चार विकेट निकाला है इंडिया के सामने। तो सिंपली मुस्तफिजुर रहमान आपके लिए फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट बनेगा, सेकंड बॉलिंग में उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। नीचे में आपको दिखेगा तास्किन अहमद, रिसेंट फॉर्म देखोगे ना, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, और इंडिया के सामने चार मैच में दो विकेट है, तो ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए फर्स्ट बॉलिंग में बनेगा। लेकिन यहां पर कंडीशन क्या है वो देखना। सिंपली अगर ये दोनों खेलता है, यानी मुस्तफिजुर रहमान और तास्किन अहमद दोनों खेलेगा, तो इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करना, या तो मुस्तफिजुर रहमान को या तो तास्किन अहमद को। लेकिन किस कंडीशन में, बांग्लादेश पहले बॉलिंग करेगा उस कंडीशन में। नीचे में आपको दिखेगा रवि बिश्नोई, ये चाहे पहले बॉलिंग करे या सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे, इसको लेकर के चलना। लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा सेकंड बॉलिंग में, क्योंकि इस पिच पर ना सेकंड इनिंग में स्पिनर को सपोर्ट मिलता है, लेकिन फिर भी आपके लिए फर्स्ट बॉलिंग में भी इंपॉर्टेंट बनेगा, इसको लेकर के चलना मेरे टीम में रहेगा। नीचे में सिंपली आपको दिखेगा वरुण चक्रवर्ती, इसका खेलने का चांस काफी कम है। अगर वरुण चक्रवर्ती खेलेगा तो सिंपली आपको यहां पर ना रवि बिश्नोई खेलता हुआ नहीं दिखेगा, तो वही कंडीशन आप अप्लाई कर लेना। अगर यहां पर रवि बिश्नोई की जगह पर वरुण चक्रवर्ती खेलेगा तो सेकंड बॉलिंग में ट्राई करना, समझ में आ चुका है, लेकिन चांस काफी कम है। नीचे में आपको दिखेगा तंजीद हसन साकिब दिखेगा, आसानी से देख सकते हो। ये इंपॉर्टेंट बनेगा मेगा जीएल में, क्योंकि इसका सिलेक्शन देखोगे ना मात्र सोलह परसेंट है और इसका recent form zero wicket, दो विकेट, जीरो विकेट, चार विकेट, एक विकेट है और इंडिया के सामने एक मैच में दो विकेट निकाला है, तो मेगा जीएल में इंपॉर्टेंट बनेगा। जिसको मेगा जीएल में ट्राई करना है, रिस्क लेना है, वो आसानी से इसको ट्राई कर लेना। नीचे में आपको दिखेगा यहां पर मेहदी हसन, आसानी से देख सकते हो। इसका रिसेंट फॉर्म देखोगे ना तो उतना खास नहीं है और इसका खेलने का चांस भी काफी कम लग रहा है इस मैच में। अगर खेलता है फिर भी मैं इसको ट्राई करके नहीं चलूंगा इस मैच में, समझ में आ चुका है, उतना ज्यादा खास प्लेयर नहीं है और मेरा मानना है इस मैच में खेलेगा नहीं, ठीक है। अब यहां पर देखो नीचे में आपको दिखेगा शोरीफुल इस्लाम, इसका भी चांस काफी कम है क्योंकि ऑलरेडी यहां पर यहां पर आपको सिंपली मुस्तफिजुर रहमान और तास्किन अहमद खेलता हुआ दिखेगा। अगर यहां से शोरीफुल इस्लाम खेलेगा तो आपको तास्किन अहमद खेलता हुआ नहीं दिखेगा, तो वही आपको कंडीशन अप्लाई कर लेना है तास्किन अहमद वाला। नीचे में आपको दिखेगा यहां से हर्षित राणा, इसका चांस काफी कम लग रहा है खेलने का क्योंकि ऑलरेडी वहां पर अर्शदीप सिंह खेलेगा। नीचे में आपको दिखेगा मयंक यादव तो खेलेगा ही खेलेगा, समझ में आ चुका है ना, और इसको तो अपने टीम में लेकर के चलना, डेफिनेटली आपके टीम में फिक्स होना चाहिए मयंक यादव। आपको पता होगा कि सिंपली मयंक यादव ना डेढ़ सौ से प्लस स्पीड में बॉलिंग करता है तो इस मैच में अगर डेब्यू करेगा तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा, इसको लेकर के चलना अपनी टीम में, फर्स्ट बॉलिंग हो सेकंड बॉलिंग हो। नीचे में आपको देखिएगा आर हसन चांस काफी कम है। तो इस प्रकार से मैंने आपको हर एक सेक्शन में बता दिया है किसको लेना है किसको ड्रॉप करना है, समझ में आ चुका है। अब देखो मैं आपको टीम बना करके दिखाता हूं किस प्रकार से मैं अपना टीम बनाऊंगा इस मैच में। तो सिंपली विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में संजू सैमसन मेरे टीम में रहेगा डेफिनेटली, समझ में आ चुका है। और मैंने बता दिया था लिटन दास मेगा जीएल का एक बेहतरीन ऑप्शन है, जिसको इस मैच में रिस्क लेना है, लिटन दास पर रिस्क ले सकते हो अपने टीम में इसको लेकर के। उसके बाद यहां पर बैटिंग वाले सेक्शन में देखोगे ना, सबसे पहले यहां पर मैं लिटन दास को हटा लेता हूं। बैटिंग वाले सेक्शन में अस्काई अभिषेक शर्मा मेरे टीम में रहेगा। अस्काई तो इंपॉर्टेंट है, नंबर तीन पर बैटिंग करेगा और T20 का नंबर वन बैट्समैन है। उसके बाद अभिषेक शर्मा ओपनिंग करेगा, प्लस में बॉलिंग का भी बैकअप रहेगा, इसलिए मैं इसको ले रहा हूं अपने टीम में, समझ में आ चुका है। अब यहां पर नीचे में देखो, मैंने बोला था आपको कि बांग्लादेश की तरफ से अगर आपको कोई बैट्समैन लेना है ना तो नजमुल हुसैन सेंटो और यहां से तोहिद हिरदोय, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करना। तो आपका जो मन करे आसानी से ले सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा सेफ जाने के लिए ना यहां पर मैं नजमुल हुसैन सेंटो को ट्राई करूंगा अपने टीम में। तो ये तीन मेरा बैट्समैन आ चुका है बैटिंग वाले सेक्शन में और किसी पर मैं भरोसा नहीं करूंगा। ऑलराउंडर वाला सेक्शन आपका मेन है, यहां पर मैं सिंपली पांड्या को लेकर के चलूंगा। मैं सिंपली मेहदी हसन मिराज को ड्रॉप करके इसके जगह पर ना थोड़ा सा रिस्क लूंगा और रिशाद हुसैन को लेकर के चलूंगा, ठीक है। और नीचे में सिंपली यहां पर ना रियान पराग को लेकर के चलूंगा अपने टीम में। महमूदुल्लाह पर मुझे उतना ज्यादा भरोसा नहीं है। वॉशिंगटन सुंदर का बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे रहेगा, बैटिंग आएगा नहीं आएगा गारंटी नहीं है। और बॉलिंग का उतना भरोसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर इसको ज्यादा पिटाई हो गया ना तो ये पूरा ओवर का बॉलिंग भी नहीं करेगा। तो ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पर देखो बॉलिंग वाले सेक्शन में अर्शदीप सिंह मेरे टीम में रहेगा और यहां से मैं सिंपली सबसे पहले मयंक यादव को लेकर के चलूंगा और यहां से मैं रवि बिश्नोई को लेकर के चलूंगा और एक मैं सिंपली बांग्लादेश का बॉलर लेकर के चलूंगा, या तो मुस्तफिजुर रहमान और या तो तास्किन अहमद, लेकिन मैं फिलहाल के लिए मुस्तफिजुर रहमान को लेकर के चलूंगा अपने टीम में। तो ये मेरा टीम है, आप आसानी से देख सकते हो। फाइनल टीम नहीं है, ये मेरा फाइनल टीम नहीं है। आपको पता होगा फाइनल टीम आपको सिंपली Telegram में और WhatsApp चैनल में मिलेगा टॉस के बाद, समझ में आ चुका है। अब यहां पर देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कैप्टन और वाइस कैप्टन। आखिर कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाना है, तो सबसे पहले देखो आपके पास अभिषेक शर्मा ना सबसे सेफ ऑप्शन बनेगा कैप्टन और वाइस कैप्टन का, क्योंकि लगभग सभी लोग इसको सीबीसी बनाएगा। तो अगर स्मॉल लीग का टीम बना रहे हो तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेगा जीएल का टीम बनाओगे तो इसको कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना। यानी मेगा जीएल में आपको वैसा नहीं करना है जो ऑलरेडी लाखों करोड़ों लोग कर रहा है, आपको यूनिक करना पड़ेगा। उसके बाद अस्काई सूर्य कुमार यादव आपके लिए एक बेटर ऑप्शन है सी एंड वीसी का, इसको भी बना सकते हो। और यहां पर हार्दिक पांड्या, समझ में आ चुका है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, ये भी मस्ट पिक बनेगा। अब देखो अगर आपको रिस्की चॉइस चाहिए ना तो सिंपली यहां से ना रियान पराग आपके लिए एक बेटर ऑप्शन बनेगा मेगा जीएल का सी एंड वीसी का। रीजन क्या है, नंबर चार पर बैटिंग करेगा, प्लस में बॉलिंग भी करेगा कम से कम दो से तीन ओवर, और इसको विकेट मिल ही जाता है। आपको पता होगा श्रीलंका के सामने या जिम्बाब्वे के सामने विकेट निकाला था एक ही मैच में तीन विकेट, तो इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कोई उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है सी एंड वीसी का। हाँ अगर ट्राई करना चाहते हो तो संजू सैमसन को ट्राई करना, लेकिन काफी ज्यादा रिस्की रहेगा, ठीक है। तो रिस्क लेना है तभी ट्राई करना, लेकिन मैं फिलहाल के लिए अपना कैप्टन करने वाला हूं यहां से हार्दिक पांड्या को।
और वाइस कैप्टन में करूंगा सिंपली अस्काई को, ठीक है। आप अभिषेक शर्मा को भी सीवीसी बना सकते हो, नो डाउट, लेकिन मैं यहाँ पर हार्दिक पांड्या और अस्काई को अपना सीवीसी करूंगा। इस प्रकार से मेरा टीम बन चुका है, लेकिन मैंने बोला ये मेरा फाइनल टीम नहीं है, टॉस के बाद ही मिलेगा, ठीक है। तो ये था इस मैच का लाजवाब प्रिडिक्शन वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।